हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है sets के वीडियो लेक्चर सीरीज के दूसरे वीडियो में। तो हमने पहले वीडियो में पढ़ा था sets किसे कहते हैं और sets को लिखते कैसे हैं। तो वही जो sets को लिखते कैसे हैं वो जनरली हम sets को रिप्रेजेंट करने का दो तरीका होता है। एक तो मैंने यहाँ पर लिखा है देखिए, एक तो Roaster Form और दूसरा है Roaster Form, और उसका और, और भी कुछ नाम है, जैसे कि उसका और एक नाम है Tabular Form और एक नाम है List Method. उस, उस तरीके से और एक फॉर्म होता है जिसे कहते हैं set-builder form और Specification Method. ठीक, तो ये जो sets का रिप्रेजेंट करने का दो तरीका है, तो आज हम इसके ऊपर ही डिस्कस करेंगे। जिन्होंने अभी तक मेरा पहला वीडियो नहीं देखा है sets के ऊपर, आप आई टेप पर क्लिक कर, क्लिक कीजिए और वहां से sets का पहले, जो मैंने पहले वीडियो जो अपलोड किया है आप उसे देख लीजिए। उसके बाद अगर ये देखोगे तो आपको थोड़ा आसानी होगी। तो चलते हैं डिस्कस करते हैं Roaster Form किसे कहते हैं और Roaster Form और Tabular Form और List Method ये किसे कहते हैं। सो, ये हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था, जो ऐसे ऐसे करके जो सेट हम लिख रहे थे ऐसे 2 3 5 6, सो ये जो लिख रहे थे इसे ही हम Roaster Form कहते हैं और List Method भी कहते हैं। Roaster Form, Tabular Form और आपको जो भी इसमें से मर्जी हो List Method भी कहते हैं। तो आपको ये सारे नाम याद रखना है क्योंकि कुछ कुछ बुक में डिफरेंट डिफरेंट नाम को यूज किया जाता है, तो आपको ये तीनों नाम याद रखना है। ठीक, तो यहाँ पर फिर set build set roster form तो बहुत ही आसान है, वो जो एलिमेंट हमें बस उसे क्या करना है, ऐसे लिस्ट करके रख लेना है, वही Roaster Form है। जैसे कि 2 3 4 5 6, और अगर मैं लिखूं A B C D E F ऐसे करके जेड तक, ये भी ये भी कौन सा फॉर्म है, Roaster Form. ठीक, तो अब आता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जो कि हमारा set-builder Form. इसे हमें थोड़ा अच्छे से सीखना पड़ेगा क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये set-builder form जाने से पहले हम क्या कर लेते हैं, पहले कुछ आ, कुछ sets है और कुछ नोटेशन है उसे हमें पहले समझना पड़ेगा। उसके बाद ही हम ये set-builder form कैसे लिखते हैं, एक सेट का set-builder form को लिखना कैसे है, बहुत सारे इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। तो पहले हमें कुछ सिंबल्स जानना है, जैसे कि पहले सपोज समझ लीजिए ये हमारा ए सेट है, तो हमें एक सिंबल का यहाँ पर हम सारे set-builder form में यूज करते हैं जनरली, वो है ये देखिए ऐसे टू दिस इज, ये जो सिंबल है इसे कहते हैं to each an element of A. क्या कहते हैं इसे, टू, अगर ऐसा आप कहीं देखोगे तो इसे क्या कहोगे, to each an element of A. और इसे ऐसे भी, इसे रीड करते हैं two belongs to, two belongs to set A. अगर मैं कहीं लिखूं two belongs to A, that means two is an element of set A. उस तरीके से टू और, और भी क्या हम कह सकते हैं इसे, two belongs to set A. ठीक, तो इसे कहाँ यूज करेंगे, अगर जे, जैसे कि यहाँ हम यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं three belongs to A, three is an element of A, five belongs to A लिख सकते हैं, सिक्स बिलोंग्स टू ए लिख सकते हैं, but seven is not an element of this A. So वहां पर हम क्या लिखेंगे, seven does not belongs to set A. तो यही ये, ये इस सिंबल का मीनिंग है। अगर कहीं पर वो एलिमेंट अगर वो सेट पर प्रेजेंट है तो वहां पर हम क्या यूज करेंगे, बिलोंग्स टू सिंबल का यूज करेंगे। ठीक, तो चलिए फिर डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। देखिए मैं एक सेट लिखता हूं, one two three four five six dot dot dot, one two three four five six dot dot dot. तो ये, ये कौन सा नंबर है, कौन सा नंबर का कलेक्शन है, आपको पता है ये कौन सा नंबर है। This is called set of natural numbers, set of natural number. ये क्या है, सेट ऑफ नेचुरल नंबर। यहाँ पर नेचुरल नंबर को मैंने कलेक्ट करके एक सेट बनाया है। ठीक, तो इसे हम जनरली डिनोट करने के लिए इसे हम कैपिटल N का इस्तेमाल करेंगे। Capital N, set of this N represent, what is this N represents, the set of natural number, set of natural numbers. ठीक, उसके बाद और एक देखिए, ये भी आपको पता है, आपने ये भी स्कूल में पढ़ा है, zero plus minus one plus minus two plus minus three ऐसे करके। इसे क्या कहते हैं, this is set of integers. ये, ये, ये कौन सा नंबर्स हैं, ये सारे ये इंटीजर्स हैं। सो इसे हम इसे जैसे उसे हम n से डिनोट करते हैं, यहाँ पर सेट पर इसे z के हेल्प से डिनोट किया जाता है। Z मतलब सेट ऑफ इंटीजर्स। इंटीजर के केस में हम कैपिटल Z को यूज करेंगे। तो इसे मैं लिख लेता हूं लैंग्वेज में, this is called the set of integers, set of integers. ठीक, उसके बाद फिर आते हैं ये Q और Q dash. Q क्या है? Q है this is set of rational numbers, set of rational numbers. आपने सेट ऑफ रेशनल नंबर पढ़ा है, सेट तो नहीं पढ़ा है बट आपने रेशनल नंबर पढ़ा है स्कूल में। What is rational number? Rational number वही नंबर होते हैं जो नंबर को हम क्या लिख सकते हैं, उसे कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं in the form of P by Q. A number which is a rational number if it can be, आप अगर रेशनल नंबर का एग्जैक्ट डेफिनेशन के बात करूं तो यही एग्जैक्ट डेफिनेशन है, a number is said to be a rational number if it can be expressed as in the form of P by Q, और it can be expressed as, uh, P by Q, where, where Q not equal to 0 and this PQ are elements of, elements of Z. वो P और Q क्या होना चाहिए? इंटीजर होना चाहिए, और वहां पर Q क्या नहीं होना चाहिए? जीरो नहीं होना चाहिए। उसे ही हम रेशनल नंबर कहते हैं। डेफिनेशन समझ में आ रहा है रेशनल नंबर का? रेशनल नंबर किसे कहते हैं? जो नंबर को हम P by Q form में लिख सकते हैं और वहां पर Q जीरो नहीं होना चाहिए और PQ किसका एलिमेंट होना चाहिए? इंटीजर सेट का, तभी जाकर हम वो नंबर को एक रेशनल नंबर कह पाएंगे। ठीक, तो जैसे वन, वन एक रेशनल नंबर होगा कि नहीं? होगा, क्योंकि हम वन को ऐसे वन बाय वन लिख सकते हैं। ठीक, तो यही आपको ध्यान देना है। रेशनल नंबर का डेफिनेशन यही है कि वो नंबर को हम p by q फॉर्म में लिख, अगर लिख सकते हैं तो उसे हम क्या कह पाएंगे? Rational number. ऐसा नहीं कि वो नंबर p by q आपको गिवन हो, ये आपको ध्यान देना है, वो number p by q always given नहीं होता है। तो आपको अगर आप उसे p by q form में एक्सप्रेस कर लिए तो वो अपने आप ही रेशनल नंबर हो जाएगा। जैसे कि this one, one is a rational number because one को हम one by one, this means हम इसे कैसे लिख, लिख पा रहे हैं? P by Q form पर, तो ये एक रेशनल नंबर है। उस तरीके से अगर टू देखें, टू भी एक रेशनल नंबर है क्योंकि टू को हम टू बाय वन लिख सकते हैं। ठीक, उसी तरीके से अगर थ्री देखें तो थ्री को भी हम थ्री बाय वन लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। सो ये सारे नेचुरल नंबर ये भी एक, एक क्या हो सकते हैं, ये सब रेशनल नंबर्स। उस तरीके से ये जो इंटीजर्स हैं, ये सारे इंटीजर्स भी एक एक रेशनल नंबर है। क्यों? जैसे कि मान लो माइनस थ्री, हम माइनस थ्री को माइनस थ्री बाई वन लिख सकते हैं। माइनस थ्री को मैं माइनस थ्री बाई वन लिख सकता हूं। इसका मतलब उसे मैं कैसे एक्सप्रेस कर पा रहा हूं? P बाय क्यू फॉर्म पर। सो p by q form पर अगर एक्सप्रेस कर पा रहा हूं, so minus three is also a रेशनल नंबर। ठीक, उस तरीके से सारे ये जो इंटीजर्स हैं ये सारे इंटीजर्स एक एक रेशनल नंबर है। तो ये क्यू सेट हमारा क्या है? This is set of rational number, set of rational number. जितने भी रेशनल नंबर हैं वो सारे यहाँ पर होंगे। और यहाँ पर ये नेचुरल नंबर तो है, इंटीजर्स हैं, और भी इस टाइप के भी नंबर यहाँ पर होंगे, जैसे कि फाइव बाई सिक्स, ये भी यहाँ पर होगा। कहां पर? सेट ऑफ रेशनल नंबर पर। ठीक, so set of rational number पर फाइव बाई सिक्स, ऐसे करके थ्री बाई सिक्स। ठीक, और देखिए ये भी नंबर यहाँ पर रेशनल नंबर होगा। ये, ये जो मैंने लिखा है one point two, this is also a rational number. कैसे ये रेशनल नंबर है? देखिए मैंने अभी बार बार मैं डेफिनेशन बोल रहा हूं रेशनल नंबर का, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे ऐसे याद रख, रख, रखते हैं कि number which is in the form of P by Q. नहीं, ऐसा डेफिनेशन नहीं है। वो नंबर को रेशनल नंबर कब कहेंगे? अगर वो नंबर को हम पी बाय क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं। अगर उसे लिख सकते हैं तो वो नंबर रेशनल नंबर होगा। जैसे कि this one point two, one point two is also rational number because हम 1.2 को ऐसे लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं? twelve by ten. That means 1.2 can be expressed in the form of p by q. So 1.2 is also a rational number. ठीक, सो जितना भी पॉइंट वाला आपने जो भी पढ़ा है सारे क्या नंबर हो सकते हैं, वो सारे क्या हो जाएंगे? रेशनल नंबर, क्योंकि उसे हम p by Q form में एक्सप्रेस कर सकते हैं। ठीक, और भी रेशनल नंबर के अगर ऊपर मैं डिस्कस करूं और भी बहुत सारे इसके ऊपर आएंगे, और भी अगर हम इसके डीप पर जाएंगे तो अगर आपको उस, उसे जानना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मैं रेशनल नंबर के लिए ही एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। ठीक, तो चलते हैं आगे। तो ये हो गया हमारा सेट ऑफ रेशनल नंबर, जो जिसे हम किसके, किसे, किसके, किस अल्फाबेट के हेल्प से डिनोट करेंगे? Q के हेल्प से। और Q डैश, ये Q डैश क्या है? Q डैश है set of irrational number, set of irrational numbers. Irrational number, irrational number किसे कहते हैं? जो नंबर रेशनल नहीं है उसे ही हम इरेशनल नंबर कहते हैं। तो कौन सा नंबर रेशनल नहीं है? जैसे कि रूट टू हो गया, हम रूट टू को कभी भी p बाई क्यू फॉर्म में एक्सप्रेस नहीं कर सकते, इसीलिए रूट टू एक इरेशनल नंबर है। सो, जितने भी इरेशनल नंबर हैं उसे अगर हम कलेक्ट करें, जो सेट मिलेगा उस सेट को ही हम क्या कहेंगे? सेट ऑफ इरेशनल नंबर्स। और उसे हम कैसे डिनोट करेंगे? Q डैश की सहायता से। ठीक, उसके, उसके बाद हम आते हैं फिर और एक सेट जो कि है R।
R. R ये क्या है? This is set of real numbers, this is set of real numbers, set of real numbers. Set of real numbers क्या है ये आपको पता है। रियल नंबर्स तो आपको पता है, आपने स्कूल में पढ़ पढ़ रखा है रियल नंबर्स। रियल नंबर किसे कहते हैं? ये सारे, ये नेचुरल नंबर हो गया, रियल नंबर में नेचुरल नंबर आते हैं सारे, इंटीजर, सारे रेशनल, सारे इरेशनल, इस सभी को अगर हम मिला दें जो सेट मिलेगा उसे ही हम क्या कहेंगे? <clears throat> सेट ऑफ रियल नंबर्स। और रियल नंबर्स को हम किसके सहायता से डिनोट करेंगे? कैपिटल आर, ठीक। उसके बाद और एक यहां पर हम इतने तो आप ये सारे नंबर्स के बारे में तो आपने स्कूल में पढ़ा है, लेकिन और एक सेट है जिसे सी से डिनोट किया जाता है, वो है सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर। ये आपको पता नहीं है, इसे इसे कॉम्प्लेक्स नंबर आपने स्कूल में पढ़ा नहीं है, तो ये हम यहाँ क्लास 11 में आगे जाकर पढ़ेंगे। तो मैं इसके ऊपर अभी बात नहीं करूंगा, जब ये इसके लिए हमारे बुक में एक एक्स्ट्रा चैप्टर भी है, तो वो जब आएगा उसके ऊपर हम डिटेल पढ़ेंगे। तो जस्ट आपको ये अभी याद रखना है, ये जो सेट ऑफ कॉम्प्लेक्स, ये सी किस किसे रिप्रेजेंट करता है? Set of complex number. और एक, एक छोटी सी बात मैं यहाँ पर बता देता हूं आपको, ये शायद आप, आप अगर जो हमने यहाँ पर जो N Z Q Q dash R C ये जो लिखे हैं, तो इसे हम अगर आगे जाकर यूज करें तो ऐसे कैपिटल एन आप नहीं लिखिए तो ठीक होगा, क्योंकि ऐसे ऐसे तो बुक में कहीं दिया नहीं गया है कि आप यहाँ पर मैं जो अब बोलूंगा वो आप लिखिए, पर आपके लिए ये एक सही तरीका है sets को रिप्रेजेंट करने का, specially this type of set N Z Q Q dash R and C. अगर आप बुक में देखोगे तो ये जो एन लिखा गया है इसे थोड़ा वहां पर बोल्ड लेटर में लिखा हुआ होगा, ऐसे ऐसे करके थोड़ा डार्क करके, ठीक। तो उससे क्या होता है, अगर वहां वहां डार्क करके दिया गया है तो आगे जाकर अगर भी कहीं डार्क दिया गया है तो उसका मतलब वो वहां पर क्या, किसके ऊपर बात कर रहे हैं, वहां पर सेट ऑफ नेचुरल नंबर, ना कि कैपिटल एन, ठीक। तो इसीलिए इसे अगर हम ऐसे ऐसे कैपिटल एन आगे जाकर भी देखेंगे तो उस आपको ये समझ लेना है कि ये नेचुरल नंबर के ऊपर बात कर, कर रहे हैं यहाँ पर, ना कि कैपिटल एन। तो हम, हम क्या करें, हमारा तो कैपिटल एन ये है और हम ऐसे तो डार्क नहीं कर सकते हर वक्त, हर वक्त जैसे बुक में दिया गया है ऐसे हम तो हर वक्त डार्क नहीं कर सकते, तो हम कैसे लिखें। हम इसे लिखने के लिए मैं एक आसान सा आपको एक ट्रिक बताता हूं। आप ऐसे लिखिए, अगर ऐसे अगर लिखोगे तो आपको capital N and set of natural number के जो डिफरेंस है आप खुद कंफ्यूज कभी भी नहीं करोगे। जैसे कि मैं इसे एन नहीं लिख के इसे मैं ऐसे लिख लेता हूँ, एन के ऊपर ऐसे ऐसे आप और एक लाइन दे दीजिए ऐसे। तो इसे हम क्या कहेंगे, अगर मैं आगे जाकर आपको कहीं ये यूज करूं तो आप ये समझ लेना ये कैपिटल एन नहीं है, ये किसके किस क्या है, ये सेट ऑफ नेचुरल नंबर। उस तरीके से इसे इसे अगर हम डिनोट करेंगे तो इसे हम ऐसे ऐसे लिखेंगे, इसे सिर्फ जेड नहीं लिख के ऐसे एक लाइन दे दीजिए। तो ये ये हम हमें क्या क्या हेल्प करेगा ये, अगर हम आगे जाकर ऐसे लिखें तो आपको पता पता लग जाएगा कि ये हम यहाँ पर सेट ऑफ इंटीजर्स के बारे में बात कर रहे हैं, ना कि कैपिटल जेड। ठीक, उसी तरीके से ये क्यू को भी ऐसे ऐसे लिखिए, ऐसे प्रैक्टिस कीजिए, इससे आपको फिर कैपिटल क्यू से ये थोड़ा अलग दिख रहा है। तो आपको अगर कहीं मैं ये यूज करूं तो आप वहां मान मान लेना कि ये मैं सेट ऑफ रेशनल नंबर के बारे में बात कर रहा हूं। ठीक, उसी तरीके से इसे भी ऐसे लिख लेते हैं और इसे ऐसे लिख लेते हैं और सी को ऐसे। ठीक, तो ये देखिए अब ये अगर आगे जाकर मैं कहीं भी ऐसे लिखूं कि x belongs to this, तो आपको पता होना चाहिए ये मैं कैपिटल जेड नहीं लिखा हूं, ये सेट ऑफ इंटीजर के बारे में बात कर रहा हूं। ठीक, तो यही ये चीज जो हमने यह सेट लिखा वो बिलोंग्स टू सिंबल, इस सा, सारे के हेल्प से हम अब किस क्या सीखेंगे, set-builder form कैसे लिखते हैं ये सीखेंगे। तो चलिए वो भी सीख लेते हैं। तो देखिए set-builder form कैसे लिखा जाता है। इस टाइप का सिंबल हम यहाँ यूज करते हैं, x such that x, ये जो सिंबल है ये इसे कहते हैं such that x such that x, और यहाँ पर फिर बिलोंग्स टू कुछ लिखा जाता है, फिर condition that satisfies the elements of a set. फिर हम क्या करेंगे, उसके बाद कंडीशन लिखेंगे जो कि हमारे जो सेट में दिया गया होगा वो कौन सा फॉर्म में होगा, Roaster Form में होगा। हमें क्या पूछा जाता है, एक सेट दिया होता है वो Roaster Form में होता है और पूछा जाता है इसका set-builder form लिखिए, और रिवर्स भी पूछा जाता है, कहीं set-builder form दिया गया हो और उसके बाद पूछा जाता है कि इसका Roaster Form लिखिए। तो वहाँ Roaster Form से set-builder form लिखना ये ये आपको थोड़ा ध्यान देके करना पड़ेगा, क्योंकि इसे इससे ही यहाँ पर ही गलती होने की चांसेस होती है। तो इसे आपको यहाँ पर मैं वही सिखाऊंगा कि एक Roaster Form अगर आपको दिया गया है वहाँ से set-builder form आप कैसे लिख सकते हो। ठीक, तो चलिए ये मैंने जो रफली Set-builder Form का स्ट्रक्चर लिखा है, इसे x such that x, ये जो ऐसे ऐसे लाइन करके लिखा गया है, यहाँ ये कहीं कहीं ऐसा भी लिखा जाता है, इसे x ऐसे कॉलन देके x such that x, ये दोनों ये सिंबल भी लिखा जाता है, ऐसे भी लिखा जाता है, ठीक। तो दोनों आपको याद याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये हमारे बुक में, एनसीईआरटी बुक में ये सिंबल यूज किया गया है बहुत सारी जगहों पर, तो इसे भी आपको याद रखना पड़ेगा। तो चलिए देखिए, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, बहुत ही आसान है ये। जैसे कि ए हो गया हमारा, सपोज हो गया ये three four five six seven, ये कौन सा फॉर्म में है सेट, ये कौन सा फॉर्म में है, ये Roaster Form में है, क्योंकि लिस्ट करके लिखा गया है। लिस्ट करके अगर लिख ले सब, सब एलिमेंट को, उसे ही हम कौन सा फॉर्म बोलेंगे सेट का, roster form. So this is roster form. अब हम यहाँ क्या करेंगे, इसका Set-builder Form लिखने लिखने की कोशिश करेंगे। चलिए Set-builder Form लिखते हैं। तो a is equal to, देखिए पहले हमें क्या लिखना पड़ेगा, x such that x, x such that x। फिर देखिए ये हमारा क्या है, देखिए ये अगर आप ध्यान देखिए, देखिए ये हमारा नेचुरल नंबर है, कहां से कहां तक, थ्री से सेवन तक। तो मैं यह क्या लिख रहा हूं, देखिए x such that x which belongs to, देखिए मैं क्या लिख रहा हूं यहां पर, N, N means set of natural numbers. So x such that x belongs to N and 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 लिख सकते हो, नहीं तो एक कॉमा दे दीजिए और ऐसे लिख सकते हो three less than equal to x less than equal to seven. तो मैंने लिखा था यहाँ पर, देखिए x such that x, उसके बाद कंडीशन और रिलेशन जो भी कह सकते हो that satisfies the elements of the set. देखिए ये जो मैंने लिखा है x such that x, मतलब वही सारे natural number, x belongs to क्या होना चाहिए, वो x नेचुरल नंबर होना चाहिए, और वो कहां से कहां तक रहना चाहिए, वो थ्री से स्टार्ट होकर सेवन तक रहना चाहिए, three less than equal to x less than equal to seven. तो यहां पर ये जो लिखा गया है x belongs to N, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको लिखना पड़ेगा कि x such that x, x is an element of which set. अगर अब आप यहाँ पर अगर ऐसे छोड़ दोगे तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि थ्री और सेवन के अंदर बहुत सारे नंबर हैं, ऐसे कि रियल नंबर भी है और रेशनल है, इरेशनल है, सब आ जाएंगे, बट हमें सिर्फ कौन से एलिमेंट चाहिए, three four five six seven. So these are all natural numbers. So हमें यहाँ पर स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि हम किसका कलेक्शन ले रहे हैं, x belongs to natural number, ठीक। और देखिए यहाँ पर जो Set-builder Form है, एक एक Roaster Form का हम अगर Set-builder Form लिखने जाएं तो उसे हम बहुत सभी क्वेश्चन पर नहीं, कुछ कुछ क्वेश्चन पर एक Roaster Form का बहुत सारे set-builder form लिखे जा सकते हैं। जैसे ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन को अब हम और एक तरीके से लिखेंगे और ऐसे भी आप इसे लिख सकते हो, A x such that x belongs to N, x such that x belongs to N, ये तो होगा। फिर वहां पर लिख सकते हो इसे three less than equal to x less than equal to eight। वही सारे नेचुरल नंबर जो थ्री के साथ सेम हो और थ्री से बड़ा हो, फिर किससे छोटा होना चाहिए, एट से। तो कौन कौन सा नेचुरल नंबर आएंगे वहां पर, three, four, five, six and seven. So हम इस आंसर को ऐसे भी लिख सकते हो। और क्या लिख सकते हैं आप, यहाँ पर जस्ट इस कंडीशन को चेंज कर दीजिए, फिर वो ये ये सेम रहेगा। यहाँ पर आप ऐसे भी इसे लिख सकते हो, यहाँ पर लिख लीजिए ऐसे two less than x and less than equal to seven, वही x such that x belongs to N, two less than x and less than equal to seven, वही सेम सेम चीज, वही नेचुरल नंबर आएगा जो टू से बड़ा हो और सेवन हो और सेवन से छोटा हो। तो वो कौन से एलिमेंट है, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, सेवन। तो ये भी इसका आंसर हो सकता है set-builder form में, ठीक। और क्या लिख सकते हैं, और भी एक लिख सकते हैं इसे यहाँ पर, फिर वही जो कंडीशन है x two less than x less than eight. देख, देखिए मैंने यहाँ पर वही डेफिनेशन लिखा था, condition that satisfied by the elements of the set. इस एलिमेंट्स इतने यहाँ पर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे एलिमेंट्स देखिए ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, ये भी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, ये भी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, ये भी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। इसलिए ये सारे इस जो सेट था हमारा, जो कि हमारे हमें किस फॉर्म में गिवन था, Roaster Form में, अगर हम उसे set-builder form में लिखें तो इसे इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक। ये हो गया एक एग्जाम्पल। और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं इसे और थोड़ा अच्छे से समझने के लिए। जैसे कि मैंने अब अब लेता हूं ऐसे एक्स, सॉरी एक ले लेता हूं ए, फिर से सपोज मैं ले लेता हूं वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके टेन तक, ठीक। इसे हम कैसे लिखें, इसे भी हम लिख सकते हैं जैसे देखिए A x such that x, ये सारे नेचुरल नंबर है नहीं, सारे नेचुरल नंबर नहीं है, नेचुरल नंबर है बट कितने अप टू कितने, टेन तक है। तो इसे हम कैसे लिखेंगे, x such that x belongs to N. देखिए मैं N कैसे लिख रहा हूं, आपको बोला था थोड़ा ऐसे एक लाइन करके लिखिए तो आपको वहां पर कंफ्यूज आप नहीं होगे कभी भी कि ये कैपिटल N नहीं है, ये सेट ऑफ नेचुरल नंबर है। तो x such that x belongs to N and x is less than equal to ten. तो वही सारे नेचुरल नंबर जो टेन हो और टेन से छोटा हो, तो क्या हो सकता है वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे करके टेन तक। ठीक, चलिए और क्या लिख सकते हैं इसे, यहाँ पर इस कंडीशन को आप चेंज भी कर सकते हो, इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो, यहाँ पर x लेस देन इलेवन, ये भी एक आंसर हो सकता है, जो मैं पहले लिखा था वो भी हो सकता है और ये भी लिख सकते हो यहाँ x लेस देन इलेवन, वही सारे नेचुरल नंबर जो इलेवन से छोटा होना चाहिए। तो कौन सा नेचुरल नंबर है वन टू टेन, ये भी हो सकता है। ठीक, तो ये एक एग्जाम्पल हो गया। और एक एग्जाम्पल लेते हैं, देखिए मैं थोड़ा जल्दी से बता रहा हूँ क्योंकि बहुत ही आसान है, आप सभी लोग एक दो एग्जाम्पल के बाद आप भी कर पाओगे इसे जल्दी जल्दी। देखिए मैं और एक एग्जाम्पल लेता हूँ, टू फोर सिक्स एट टेन ऐसे करके। ठीक, तो देखिए टू फोर सिक्स एट टेन ये ये किस टाइप का नंबर है, ये अगर आप देखोगे तो ये इवन नंबर्स है, इवन नंबर्स। और आप ऐसे भी कर सक कह सकते हो, ये न, आपको यहाँ पर क्या ध्यान देना है, ये जो एलिमेंट्स है ये कौन सा कंडीशन सेटिस्फाई कर रहे हैं। जैसे हमने वो जो दो क्वेश्चन किए वहां पर एक में x लेस देन आ रहा था और एक क्वेश्चन में three less than equal to x less than equal to ten हो रहा था। वही कंडीशन आपको ढूंढना है, वही हमारे set-builder form का इंपॉर्टेंट चीज है, आपको कंडीशन ढूंढना है। तो देखिए ये जो लिखा गया है इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं, देखिए इसे ये आपको, आप थोड़ा ध्यान देके देखिए, ये टू है, two can be express as two into one and four can be express as two into two and six can be express as two into three and eight can be express as two into four and ten can be express as two into five. So मैं इसे कैसे लिखता हूं देखिए, x such that x is equal to सब टू इंटू हो रहा है, सब टू इंटू हो रहा है। So x such that x is equal to two n and here this n belongs to n, because यहां पर देखिए पहले पहले अगर n वन पुट करें तो टू आएगा, टू पुट करें तो फोर आएगा, थ्री पुट करें तो सिक्स आएगा, फोर पुट करें तो एट आएगा, फिर ऐसे करके आगे आगे चलता रहेगा। ठीक, तो यही हमारा इस सेट का set-builder form होगा। ठीक, तो इसे ऐसे ही लिख सकते हैं। और और अगर आप क्या ये ही इसका सबसे आसान तरीका है इसे लिखने का। फिर एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं इसे। अगर हम मैं यहाँ पर लिखूं a set equal to three nine twenty seven eighty one, बस इतने ही।
ठीक, इसे हम कैसे लिखें, तो देखिए ये भी देखिए, थोड़ा ध्यान देके पहले एलिमेंट्स को देखिए, उसके बाद आप set-builder form लिखिए, इससे आपको आसानी होगी। देखिए ये देखिए ये थ्री रिलेशन देखिए, एलिमेंट्स के अंदर क्या रिलेशन है ये आपको ऑब्जर्व करना है। ठीक, तो देखिए ये three, this three can be, ये three, this is nine, this is twenty seven, this is eighty one. तो आपको ये यहाँ से थोड़ा आप अगर ध्यान दे के देखोगे, ये थ्री के पावर में लिखा गया है, ये three to the power one, this is three to the power two, this is three to the power three and this is three to the power four. ठीक, तो हमें कितना तक चाहिए, थ्री टू द पावर है पर कितना फोर तक है। तो देखिए मैं कैसे लिखता हूं इसे, a is equal to x such that x, a is equal to x such that x, x is equal to three to the power three to the power n, और फिर मैं लिखता हूं n equal to one two three and four. देखिए अगर वन पुट करें तो थ्री आएगा, टू पुट करें तो नाइन आएगा, थ्री पुट करें तो ट्वेंटी सेवन आएगा और फोर पुट करें तो एटी वन आएगा। ठीक, तो यही x is equal to three to the power n ये होगा। और क्या हो सकता है, और भी एक इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो, x such that x is equal to three to the power n, फिर यहाँ पर एक कॉमा दे दीजिए, n belongs to natural number and n is less than equal to four। X such that x is equal to three to the power n, वो n जो है n एक नेचुरल नंबर होना चाहिए और उसे फिर n is less than equal to क्या होना चाहिए, फोर। ठीक, तो ये भी आप आसानी से लिख सकते हो। ठीक, इस टाइप के बहुत सारे क्वेश्चन है एक्सरसाइज वन पॉइंट वन पर, आप कोशिश कीजिए, अगर कहीं पर डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं फिर उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा। और इसका जो रिवर्स पार्ट है, जहां पर set-builder form होगा और आप वहां से आप, आप Roaster Form लिखोगे, उस टाइप के एक दो क्वेश्चन मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर मैं यहाँ बताऊं तो थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा। ठीक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको फिर से अगर ये मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं।